हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है भ्रष्टाचार समस्या और निदान। इस पर आप निबंध किस तरीके से लिखें, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन बोर्ड क्लासेस के लिए और नाइन से ट्वेल्थ तक सभी कक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपके एग्ज़ाम में हेल्पफुल हो। यहाँ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि यदि आप इस स्टडी टेबल को बाय करना चाहते हैं तो मैंने इस स्टडी टेबल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से जाकर इसे बाय कर सकते हैं। मैं इस स्टडी टेबल को पिछले तीन साल से यूज़ कर रही हूँ, इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। तो यदि आप इसे अपनी पढ़ाई के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे ख़रीद सकते हैं। आपको टैग प्रोडक्ट में भी यह दिख रहा होगा। तो यदि आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो दिए गए लिंक से ख़रीद सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे प्रस्तावना, और मैंने आपको बताया है कि आप निबंध लिखने के पहले रूपरेखा में लिख दें जो भी हम लिखने वाले हैं। इन पॉइंट को पॉइंट वाइज आप बता सकते हैं रूपरेखा में, जिससे एग्जामिनर के सामने आपकी लेखन शैली बहुत अच्छी प्रकट होती है। तो अब हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे प्रस्तावना। प्रस्तावना में हमको लिखना है, भ्रष्टाचार शब्द दो शब्दों के योग से मिलकर बना है, भ्रष्ट और आचार। भ्रष्ट का अर्थ है बुरे या बिगड़े हुए से, और आचार का अर्थ है आचरण या व्यवहार से। तो भ्रष्टाचार का सार्वभौमिक अर्थ नैतिक और वैधानिक दोनों दृष्टियों से परे आचरण से है। आज भ्रष्टाचार की समस्या न केवल भारत की समस्या है, अपितु सारा विश्व इस समस्या से पीड़ित है। तो आप ये लिखेंगे भ्रष्टाचार में, ठीक है। इसके बाद हम सेकंड पॉइंट लिखेंगे, हमारे देश में भ्रष्टाचार। अब हमारे देश में यानी कि भारत में भ्रष्टाचार किस तरीके से है, ये हमें यहाँ पर बताना है। तो यहाँ हम लिखेंगे कि हमारे देश में भ्रष्टाचार की समस्या दिन प्रतिदिन विकराल रूप धारण करती जा रही है। यह हमारे समाज एवं राष्ट्र को गंभीर क्षति पहुंचा रही है। हमारे देश और समाज का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जो इसके प्रभाव से अछूता हो। आज समाज, धर्म, संस्कृति, साहित्य, व्यापार, कला, उद्योग, राजनीति, शिक्षा, स्वास्थ्य, चिकित्सा, शासन, प्रशासन सर्वत्र इसकी पहुंच है। इसके कारण देश में व्यभिचार, दुराचार, अनाचार, रिश्वतखोरी, मनमर्जी, उच्छृंखलता, अनैतिकता के रूप में भ्रष्टाचार ने इस कदर अपनी जड़ें जमा ली हैं कि इससे मुक्ति मिलना यदि असंभव नहीं तो दुष्कर अवश्य है। तो इस तरीके से आप कुछ साहित्यिक शब्दों का प्रयोग करेंगे यहाँ पर और फिर अपनी बातों को रखेंगे। तो इन शब्दों को आप याद कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको सारे यही वर्ड लिखना है।
कुछ वर्डों को आप स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लिखेंगे भ्रष्टाचार के कारण। भ्रष्टाचार के कारण में आपको लिखना है, भ्रष्टाचार के प्रमुख कारण असंतोष एवं अभाव से उपजी व्यवस्था, स्वार्थपरता, असमानता, आर्थिक, सामाजिक या धार्मिक किसी प्रकार का हो सकता है, जातीयता, सांप्रदायिकता, क्षेत्रीयता, भाषा, भाई भतीजावाद आदि हैं। इनके कारण भ्रष्टाचार को जन्म और प्रश्रय मिलता है। आप लोगों को भी बहुत जगह भ्रष्टाचार देखने को मिला होगा। यदि आपके साथ कोई भी जगह भ्रष्टाचार होता है तो आप उसका विरोध भी कर सकते हैं। भ्रष्टाचार का अब हम देखेंगे प्रभाव। ये हमारा फोर्थ पॉइंट है। तो इसमें आपको लिखना है, भ्रष्टाचार के दुष्परिणाम स्वरूप समाज और राष्ट्र में व्यापक एवं गंभीर रूप से असमानता एवं अव्यवस्था का जन्म होता है। सर्वत्र सीनाजोरी, चोर बाजारी, रिश्वतखोरी, अराजकता इस तरह बढ़ जाती है कि कोई भी विधि सम्मत पद्धति चल नहीं पाती है। आम जनता में भय, आक्रोश और चिंता, अवसाद में वृद्धि हो जाती है। ईमानदारी, सत्यता और नैतिकता का पालन करने वाले लोग हंसी का पात्र बनते हैं। ये बहुत सटीक बात है, क्योंकि जो भी इनका विरोध करता है तो सामने वाला उनकी हंसी उड़ाता है, ना कि उनका सपोर्ट करता है। साथ ही विकास पथ से बहुत ही पीछे छूट जाते हैं। इसके विपरीत अनाचारी, कदाचारी, भ्रष्टाचारी अपने भ्रष्टाचार रूपी व्यापार से दिन दूनी रात चौगुनी प्रगति करते जा रहे हैं। आपने बहुत लोगों को ऐसा देखा होगा जो कालाबाजारी करते हैं, भ्रष्टाचारी करते हैं और वो दिन दुगनी रात चौगुनी प्रगति कर रहे हैं। ईमानदार लोगों के हक में हतोत्साह, चिंता, अवसाद एवं भय, दो जून की रोटी के लिए संघर्ष इत्यादि के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं देता है। सर्वत्र दुष्प्रवृत्तियां एवं दुष्चरित्रता को ही बढ़ावा मिलता है। सद्वृत्तियों और सच्चरित्रता की जड़ें समाप्त होने लगती हैं। तो ये सब आप लिखेंगे भ्रष्टाचार के प्रभाव में। अब हम लास्ट पॉइंट हम लिखेंगे भ्रष्टाचार की समस्या का समाधान एवं उपसंहार। यहाँ हमने केवल आपको पाँच पॉइंट बताए हैं, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में सिर्फ पाँच नंबर का निबंध आता है, तो आप पाँच पॉइंट ज़्यादा से ज़्यादा छः पॉइंट ही लिखें, जिससे कि यदि आपके एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पाँच या छः नंबर के लिए आए तो आपको पूरे नंबर मिल जाए। तो यहाँ हम लिखेंगे भ्रष्टाचार की समस्या का समाधान कैसे कर सकते हैं एवं उपसंहार। यहाँ हमने दोनों पॉइंट को मिलाकर लिखा है। तो यहाँ पर हम वर्णन करेंगे कि भ्रष्टाचार की समाज के समाधान के लिए आम जन समुदाय को जागृत एवं शिक्षित करना होगा। इसका सामना व्यक्तिगत रूप से न कर सामूहिक एवं संगठित रूप से करना होगा। संविधान में भ्रष्टाचार के दोषियों के लिए दंड के प्रावधान हैं। शासन तंत्र को कड़ाई से इसका पालन करने के लिए सामूहिक दबाव डालना होगा। साथ ही और अधिक कठोर सजा के लिए विधि सम्मत अधिकृत जनसेवकों तक अपनी आवाज़ को पहुंचाना होगा। भ्रष्टाचार के विरुद्ध कठोर दंड के जो प्रावधान हैं, शासन तंत्र इसके पालन की व्यवस्था करे। इसके लिए आम जन को भी अपना संपूर्ण योगदान देना नितांत आवश्यक है। ऐसा करने पर ही भ्रष्टाचार से मुक्ति संभव है। तो इस तरीके से आप समाधान एवं उपसंहार लिख सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ आपको अपनी बातें रखना है, जो आसपास भ्रष्टाचार चल रहा है उस तरीके का आपको वर्णन करना है और जो उसका समाधान हो सकता है वो हमें बताना है। तो इस तरीके से हमारा ये वीडियो कंप्लीट होता है। मैं आशा करूँगी कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल में अपना सपोर्ट बनाकर रखें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप किसी अन्य टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करें। आपके जो भी डाउट हैं उनका भी सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.